हर्याना के सिक्षा मंत्री कवरपाल गुर्जर ने M1 प्राइम से खास बातचीत की है उन्होंने HTET के विशे को लेकर के कहा कि हर्याना में HTET की अवधी पहले 5 साल की थी लेकिन मुख्यमंत्री मनुहर्णाल ने इसे 7 साल तक कर दिया है इसे के साथ उन्होंने कहा कि सब्धी की अब आगे कितने साल होनी चाहिए इसको लेकर के वो मुख्यमंत्री मनुहर्णाल से बातचीत करेंगे शिक्षामन्तरी कवरपाल गुजर है हमारे साथ दिन से बातचीत करेंगे कि एच्टेट को लेकर के आखिर सरकार का विचार क्या है सर एच्टेट पर लाइफ टाइम करने की बात कही गई थी लेकिन क्या विचार है किस तरी के अभी किंदर ने इसको लाइफ टाइम किया था तो हमने भी विचार किया था कि इसको लेकिन अभी उस पर सैम्ती नहीं पड़ी अभी तक देखे पहले पांच साल थी मानने मुख्धरी जी ने बढ़ाए के पांच की साथ कर दी थी अभी उस पर आगके बढ़ाने के लिए कोई भी बात चीत नहीं अगर कोई बात चीत होगी तो निश्ची तोर से आपको जानकारी दूँगा अभी इस परकार की कोई बात दूँगा कोई। इसके बारे में सोत रहे हैं करने का सोत रहे हैं लेकिन अभी इसके बारे में कोई फैसला नहीं कोई बात ची तो जो भी फैसला होगा मैं आपको बताव को जो एक वचार और है जो मुद्दा है हमारी विधान सभा को ले करके हरियाना की विधान सभा को ले करके पंजाब के न वविदान सभा में और सो बात करने के लिए तो सीधा तोर पर अगर हम बात करें एक और जहां एच्टेट का जो विशा है उस पर साफ़ तार से केबिनेट मंतरी का औरपाल गुजर ने ये बात कही है कि यकीनल लाइफ टाइम जो की गई थी इसके अबदी उसको मुख्य मंतरी के तरफ से इंकार कर दिया गया है लेकिन इसकी अबदी किस तरीके से रखी जाए इसको लेकर के मुख्य मंतरी के साथ एक बैठक की जाएगी वहीं विदान सभा के मसले पर भी उन्होंने कहा कि विरोध का पंजाब के नेताओं के पास कोई ठोस कारण नहीं है चंडी कर से कैमरामें सोनू के साथ जितेंदर चौधरी एमेच वन न्यूज